हेलो एवरीवन, आज 14 अक्टूबर और बहुत बड़ी खबर, दो अलग अलग शेयरों के लिए गुड न्यूज़ और एक के लिए बैड खबर। तो यानी कि हल को यहाँ पे महारत्न का जो दर्जा दिया गया है और चौदहवां महारत्न बनने की खुशी में इंट्राडे में ज़बरदस्त हल्के शेयर में उछाल देखने को आज मिला है दोस्तों। तो बहुत बड़ी और हल्की ये तो आ, हल में आज देख सकते हैं हल का जो शेयर है आ, हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड जो शेयर है आ, जो एरो एरो स्पेस है एरोनॉटिक्स लिमिटेड जिसको यानी कि एयरलाइंस का ये शेयर्स है। और इसके यानी कि महारत बनने की खुशी में हल्के जो शेयर्स में दो परसेंट से अधिक का उछाल आज देखने को यहाँ पे मिला है। दिग्गज एरोस्पेस और डिफेंस कंपनी यानी कि साथ में डिफेंस भी आपको पता है ये जो भी वायु यानी कि लड़ाकू विमान है वो बनाती है। तो यानी दिग्गज एरोस्पेस और defence company Hindustan aeronautics limited के शेयरों में आज ज़बरदस्त खरीदारी का रुझान रहा। यानी कि इनको कंपनी को दोस्तों चौदहवां महारत्न बनने की खुशी में इंट्राडे में इसके शेयर में दो परसेंट से अधिक का उछाल देखने को मिला। इस तेज़ी का कुछ निवेशकों को फ़ायदा उठाए, लेकिन दिन के आखिर तक इस इसने काफ़ी मजबूती बनाए रखी। और दिन में ये है आपने देखा कि जो दो परसेंट की जो तेज़ी थी वो वहाँ पे सवा परसेंट की तेज़ी में तब्दील रहकर और चार हज़ार पाँच सौ के स्तर पर ही बंद हुआ। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की मंजूरी मिलने के बाद डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज ने एक्स, पूर्व नाम जो ट्विटर, ट्विटर का नाम अब एक्स कर ही दिया आपको पता है, पर पोस्ट के जरिए इसके महारत्न बनने की जानकारी दी थी और इसके बाद ही शेयर में ज़बरदस्त दोस्तों उछाल देखने को मिला है। महारत बनने से क्या हुआ, हल्क को फ़ायदा अभी जान लीजिए दोस्तों। नवरत्न कंपनियां बिना सरकार से मंजूरी लिए, सुना आपने, नवरत्न जो कंपनियां होती है सरकार की मंजूरी के बिना हजार करोड़ रुपए या एक प्रोजेक्ट में अपने नेटवर्क का फिफ्टीन फीसदी ही निवेश कर सकती है। इसके ऊपर के खर्च के लिए उन्हें सरकार से मंजूरी लेनी होती है। हालांकि महारत्न कंपनियों को फैसले लेने की और अधिक आज़ादी मिलती है, ये बिना किसी सीमा से नई खरीदारी कर सकते हैं और रिप्लेसमेंट कर सकती है। अभी देश में चौदह महारत्न कंपनियां कंपनियां हैं जिसमें आपको पता है हल शामिल है। तो ये बड़ा एक इफेक्ट यहाँ पे इस शेयर्स को देखने को मिलने वाला है, जो कि इसके लिए बहुत अच्छी बात है। अब दोस्तों चलते हैं यहाँ पे इस शेयर्स की चाल तो आपको पता ही है अच्छी, यहाँ पे निचले स्तर यहाँ पे सत्रह सौ अट्ठारह सौ रुपये के स्तर से आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, और साढ़े पाँच हज़ार का स्तर इसने कवर कर लिया है, यानी कि बहुत बड़ा रिटर्न यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि कितना बड़ा रिटर्न यहाँ पे रिटर्न दिया है। यानी कि आ, माल को देख सकते हैं तीन तीन गुना यहाँ पे साल भर के अंदर इसने कर दिया है। अब जो बजाज होल्डिंग्स है यानी कि Bajaj Group का ही जो बजाज हाउसिंग जो फाइनेंस का जो शेयर है उसमें आज आप देख पा रहे हो कितनी ज़बरदस्त गिरावट आई है आज इस शेयर्स के अंदर। और इस शेयर्स में इंट्राडे के दौरान पाँच परसेंट तक इसमें गिरावट देखने को मिली है। और क्लोजिंग देखते हैं इसकी कहाँ क्लोजिंग आई है, वो भी अभी इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। यानी कि बजाज हाउसिंग फाइनेंस स्टॉक है दोस्तों, इसमें यहाँ पे आ, इस शेयर्स के अंदर चौदह अक्टूबर को शुरुआती कारोबार के अंदर ही पाँच परसेंट के लगभग की गिरावट देखने को मिली है। कंपनी के शेयर बाजार चौदह सितंबर को लिस्टिंग हुई थी, अभी एक महीना कंप्लीट यहाँ पे होने वाला है। और आईपीओ निवेशकों में जहाँ पे जिन्होंने पैसा लगाया है दुगना रिटर्न यहाँ पे लिस्टिंग के दौरान यहाँ पे देखने को मिला, उसके बाद और ऊपर शेयर निकला। लेकिन अब आपको बता दें जो लिस्टिंग के समय जो रेट थी उसके भी नीचे शेयर यहाँ पे लुढ़क चुका है दोस्तों। तो लॉक इन पीरियड खत्म होने पर कंपनी के 12 करोड़ शेयर के कंपनी की आउटस्टैंडिंग इक्विटी का दो परसेंट हिस्सा ट्रेडिंग के लिए पात्र होगा। Bajaj housing finance के लिए तीन महीने की लॉक इन अवधि 12 दिसंबर को खत्म होगी। यानी कि जो बड़े जो इन्वेस्टर है जिन्होंने यहाँ पे प्ले किए हैं वो 12 दिसंबर को लॉक इन पीरियड खत्म हो जाएगा। तो भाई साहब इस शेयर्स के अंदर और बड़ी गिरावट आपको 12 दिसंबर तक, 12 दिसंबर के बाद देखने को मिल सकती है, क्योंकि बड़े प्लेयर अपना पैसा यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग, बुकिंग कर सकते हैं। तो बता दें दोस्तों यहाँ पे कि लॉक इन पीरियड खत्म होने का मतलब यह नहीं कि सभी शेयर खुले बाजार में बेचे जा सकेंगे, ये केवल ट्रेड किए जाने के लिए पात्र होंगे। बीएसई पर 14 अक्टूबर को सुबह Bajaj housing finance का शेयर पिछले बंद भाव एक सौ पचास रुपये पर खुला। कुछ ही देर में शेयर पाँच परसेंट गिरकर एक सौ, वन, वन फोर्टी थ्री रुपये के लो तक चला गया। अब आपको बता दें कि बजाज जो हाउसिंग फाइनेंस है उसका शेयर यानी कि अगर देखें तो ये शेयर है दोस्तों जो इसकी यानी कि जो लिस्टिंग है उसके बाद लिस्टिंग के दिन दौरान इसने दुगने भाव दुगना रिटर्न दे दिया। और उसके पश्चात यहाँ पे देखें जो वन एट्टी एट रुपये के भाव पे चला गया था और वहाँ से वन फोर्टी के लेवल पर अब आ चुका है। बजाज हाउसिंग फाइनेंस के जो आईपीओ आया था वो सिक्स थाउजेंड और फाइव हंड्रेड सिक्सटी करोड़ रुपए का आईपीओ और सिक्सटी सेवन गुना सब्सक्राइबर हुआ। और शेयर यानी कि 16 सितंबर को एक सौ पचास रुपये के भाव पर लिस्ट हुआ। इसके बाद बीएसई पर इसने वन एट्टी एट रुपये का भाव भी यहाँ पे दिखाया और 10 परसेंट का सर्किट लिमिट के साथ यहाँ पे अभी यानी कि एक सौ पैंतीस रुपये पर ये है। तो इसका जो लोअर सर्किट की जो बात है यानी कि 10 परसेंट का इसमें सर्किट ऊपर की साइड और नीचे साइड खुला हुआ है। तो बजाज हाउसिंग फाइनेंस के अंदर आगे और गिरावट देखने को मिल सकती है। अब इसमें अभी आप देख पा रहे हो यहाँ पे देख सकते हैं ब्रोकरेज खुद अनुमान लगा रहे हैं दोस्तों, यानी कि जो एच एस बी सी को शेयर में यानी कि जो ये बड़ी की बड़ी जो ब्रोकरेज हाउस है एच एस बी सी, इसको बजाज हाउसिंग फाइनेंस में अभी 27% का अभी भी गिरावट का डर है। आप देख सकते हैं तो उन्होंने कितना टारगेट यहाँ पे दिया है, पहले ही देख सकते हैं उन्होंने 100 और टेन का टारगेट यहाँ पे सुझा दिया है कि यानी एक सौ दस रुपये तक ये आ सकता है। तो अभी भी 27% यहाँ से और क्रैश हो सकता है बजाज हाउसिंग फाइनेंस। तो आपको इसमें निवेश करना है और नहीं करना है तो आपके एडवाइज़र पर, आपके एडवाइज़र से सलाह लेके इसमें कर सकते हैं। आपकी खबर आपके सामने है और यहाँ पे मेरी तरफ से नहीं है, आप देख सकते हैं एच एस बी सी के शेयर भी, जो एच एस बी सी जो हाउसिंग फाइनेंस सॉरी ब्रोकरेज फर्म है वो भी देख सकते हैं ट्वेंटी सेवन परसेंट का दोस्तों यहाँ पे गिरावट का अनुमान लगा रहा है। और आपने देखी, देखी ला, देख ही लिया है कि लिस्टिंग के बाद जब इसने वन एट्टी एट का जो हाई लगा उसके पश्चात कंटिन्यू शेयर में यहाँ पे देख सकते हैं उतार चढ़ाव होता हुआ, उतार चढ़ाव होता हुआ, यानी कभी उठता है कभी गिरता है, इस प्रकार वन फोर्टी के लेवल इसने टेस्ट कर ली है और यहाँ से अभी भी तीस रुपये और करेक्शन इसमें आ सकता है, हो सके तो ये हंड्रेड के नीचे भी जाता हुआ दिखाई दे सकता है। क्योंकि इसी प्रकार ओला में भी ऐसा ही हुआ था। ओला की लिस्टिंग के पश्चात ओला का शेयर कहाँ से कहाँ पहुँच गया, उसके बाद आप देख सकते हैं हंड्रेड के नीचे ट्रेड नीचे आ गया और नब्बे के भी नीचे ओला का शेयर आ गया है। वैसे बजाज हाउसिंग फाइनेंस में भी एक बार ये निवेशकों को आउट करने के लिए नीचे की साइड में आ सकता है, क्योंकि आपने देखा कि सारी जो, जो हाउसिंग फाइनेंस की जो कंपनियाँ हैं उन सभी का मार्केट कैप और बजाज हाउसिंग फाइनेंस का मार्केट कैप ये देखें तो दोनों को मिला के अगर देखें, एक तो अकेले उन सारी कंपनियों का मार्केट कैप और अकेले बजाज हाउसिंग फाइनेंस मार्क का मार्केट कैप, तो भी इसका मार्केट कैप ज़्यादा है। जिसके चलते इसके शेयर में आगे ब्रोकरेज हाउस ये देख रहे हैं कि इसमें आगे ग्रोथ अभी फ़िलहाल तो देखना मुश्किल है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए बने रहते हैं तो नीचे ऊपर नीचे होता हुआ शेयर फिर आपको लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा निवेश में, यानी कि अगर एस आई पी करते हैं तो अच्छा इसमें रिटर्न देखने को मिल सकता है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो, दोनों वीडियो समझ में आ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगे दोस्तों लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब दोस्तों अभी कर डालें, आपके भाई को भी दोस्तों सपोर्ट करें। नया नया चैनल है दोस्तों और काफ़ी मेहनत की मेहनत दोस्तों वीडियो बनाए जाते हैं। आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और ऐसा यूट्यूब का एल्गोरिथम भी दोस्तों आपको पता है, जब भी लाइक मिलते हैं तो उसको थोड़ा ट्रेंडिंग में वीडियो चला जाता है। तो दोस्तों फिर आपको पता है नए सब्सक्राइबर जुड़ेंगे तो आपके साथ आ, वो को भी अपनी जो बातें शेयर करेंगे, कौन से टॉपिक को वीडियो बनाना है तो आपके लिए वीडियो बना दिया जाएगा। बाय बाय दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।